प्रभु के प्रियों लोगों आग सबी को जय मिसे की, प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि प्रभी इश्यमसी ने हमें आज का दिन दिखाया देखो काफी लोग है लाखो लोग है जो आज का दिन नहीं दे सके प्रभू की महान करूना है प्रभू की महान दया है कि हम जीवित हैं और इस दिन को देख रहे हैं इसके लिए प्रभु का दिन्ने बात करते हैं हालेलिया प्रभु को लोगों मेरा जो आज का विश्या है वो है शान्ती और अराम देखो लोगों के पास इतनी धन संपती है पर वो शान्ती और अराम को नहीं करिश सकते वो शांती और आराम की तलाशे में है अगर आपको भी शांती और आराम चाहिए तो हमारे साथ बने रही है हलेलिया इस वीडियो को पूरा देखिए हलेलिया सो आईए एक वचन पढ़ते हैं मती 11 अध्याय उसका 28 वचन हलेलिया हाँ पढ़ेंगे हे सब प्रिश्रम करने वालो और बहुत से दबे हुई लोगो मेरे पास आओ मैं तुम्हें विश्राम दूँगा हलेलिया दुवारा पढ़ेंगे हे सब प्रिश्रम करने वालो और बहुत से दबे हुई लोगो मेरे पास आओ मेरे पास आओ में तुम्हांदो całक हलिल्लीया लिख ये सब प्रिक्ष्रम करने वज़ों और रेंवालों लोगो है सब मेहनत करने वालों लोगो PABY प्रभी शमसी के पास हो, प्रभी शमसी आज आप से कहते हैं मेरे पास हो, मैं तुम्हें शांती दूगा, मैं तुम्हें आराम दूगा, मैं तुम्हें चिंग्याई दूगा, मैं तुम्हें धन संपती की आशिज दूगा, मैं तुम्हें दुस्त अत्मा से चुटकारा अज़ पुकारते एंगे हम्मेह में परमेशन बुम्हें बोला रहे हैं अलेलिया लिखा ए मेरे पास आओ मैं तुम्हें क्या करूँगा शांती दूँगा आशिश दूँगा चंक्लियाइग दूँगा अधन तुलerc प्रश्श कि आशिश दूँगा हलेलिया। देखिए आज हर एक इनसान बोज के नीचे दबा हुआ है। हर एक इनसान के ऊपर बोज है। हलेलिया। सो एक तस्वीर आपको दिखाता हूँ उससे आप अच्छे से समझझाेंगे। ये आप एक तस्वीर देख सकते हैं। इस तस्वीर में बताया गया है, समझाया गया है, यह मैंने ही बनाई है, मतलो एडिट की इसको थोड़ा सा, आपको समझाने के लिए तक आप अच्छे तरी किसी से समझ सके, देखो एक इनसान है, उसके उपर क्या है, बोज है, घर का बोज है, हलेलिया, और आप आगे देख बच्चे पढ़ा ही नहीं कर रहें, बच्चों का अच्छे स्कूल में डाना है, उसका बोज, फिर उनकी शादी का बोज, आप तस्वीर देख सकते हैं, शादी का बोज, भी उनकी शादी कहा होगी, कैसी होगी, किस से होगी, कैसे लोगों से होगी, मसी लोग से होगी, या के खीरीये में कुषटा में जो भूण के सलह रही है उसका पिज़ घर में घर में कोई आपको बच्चे है है कोई जो नशा करता है ड्रिंक करता है उसका पिज़ उसको लेकर हमसाय चोरह पराशननी सरी है उसका इंदि और ऑपनी बीमारी का बोच आप दे सारा बोज एक इनसान के उपर है देखो बोज कितना बड़ा और इनसान छोटा सा हालेलिया इनसान इन बोजों से दब जाता है इन बोजों को उठा नहीं सकता हालेलिया इस बोजों को क्या है इनसान उठा नहीं सकता ये बोजों के बोजों के नीचे दब हुगा है घर का पर प्रबु के लोगों प्रभी ईश्मसी आज आपस कहते हैं प्रभी ईश्रमसी के पास आना है अगर आप अभी तक प्रभी ईश्मसी के पास नहीं आए तो प्रभी ईश्मसी के पास आप entrepreneurs इस बोज Ko को अपने उपर ले लेंगे इस बोज को अपने उपर ले लेंगे और आपको क्या कर देंगे अजाद कर देंगे हाले लिया प्रभी शुम्सी आपको अजादी दे देंगे प्रभी शुम्सी जो आपके उपर बोज था वह सारा बहुत प्रभी शुम्सी अपने उपर ले लें मैं तो सब पराणियों का परमेश्र यहवा हूं, क्या मेरे लिए कोई काम कठीन है, हाले लिया, सब प्रभु के लोगों प्रभी इश्रम्सी कहते हैं, हाँ पढ़ेंगे दुबरा, मैं तो सब पराणियों का परमेश्र यहवा हूं, चै मेरे लिए कोई काम कठीन है, आप सभी जानती हैं कि प्रभी इश्रम्सी ने सब कुछ बनाया, उत्पती की एक दयाय में, फिस्ट दयाय में, सारा कुछ बता रहा है प्रभु ने, कैसा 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 किया प्रमेश्र न सकते हैं, हलेलिया, सो प्रभु के लोगों वचन पढ़ेंगे, मैं तो सब पराणियों का परमेश्र यह हूँ, क्या मेरे लिए कोई काम कठीन है, प्रभु के लोगों प्रभु के लिए कोई भी काम कठीन नहीं है, हलेलिया, आपके घर का बोज प्रभी इश्रम्सी दूर क आपके घर का बोज प्रभी शमसी उठा लेंगे, आपके कामकाज का बोज प्रभी शमसी उठा लेंगे, आपका जो बिजनस नहीं से रहा प्रभी शमसी उस बोज को खत्म कर देंगे, अपने उपर लेंगे, आपके बच्चों की पढ़ाई, पढ़ाई को लेकर बोज आप प आपके जो करजा है करजे का बोज प्रिबिश्यमसी को हटा देंगे खत्म कर देंगे घर में जो नशा करता है ड्रिंक करता है कोई भी ड्रक्स लेता है जो भी है प्रिबिश्यमसी उस बोज को भी खत्म कर देंगे आपके उपर कोई भी बोज नहीं आने देंगे परमेशन आपके बिमारियों का बोज परमेशन मसी खत्म कर देंगे हलेलिया आपके जो गरीबी का बोज है उसको परमेशन खत्म कर देंगे हलेलिया लेकिन क्या करना है परमेशन मसी के पास आना है हलेलिया अपना क्या करना है लेकिन क्या करना है अपना बोज प्रभीश्यमसी के उपर गेरना है अलेलिया जब तक आप अपना बोज प्रभीश्यमसी पर नहीं डालते तब तक प्रभीश्यमसी उस बोज को खत्म नहीं करेंगे हालेल्यया क्या करना है अपना उपण बोज पर डालना है जब आप अपना बोज पर बोज को उठा लेंगे और आपको आजाद कर देंगे हालेलिया जीर में बतिस दैस ताइस वसंड लिका है हां पढ़ना द्वारा मैं तो सब पराणियों का परमेश्य यहवा हूं क्या मेरे लिए कोई काम कटिन है परमेश्य के लिए कोई भी काम कटिन नहीं है इंसान के लिए काम कटिन हो सकता है जिसके पास लाखों क्रोणों की संपती है और बोखरबों की संपती है उसके लिए काम कटिन हो सकता है वो शांती और अराम को नहीं करीज सकते इतने धन संपती होने के बावजद भी वो नही लिक्रिष सकते उस शांती को नहीं ले सकते उस अराम को नहीं ले सकते लेकिन सची शांती प्रमेशर की और से मिलती है तो हम क्यों चिंता करते हैं कि हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, कैसे हमारा घर चलेगा, कैसे हमारा बिजनस चलेगा, कैसे हमें कैसे चुटकारा मिलेगा, क्यों हम चिंता करते हैं वैवल में लिखा है मतीच छे अधै उसका 25 वचन में लिखा हुआ है पढ़ेंगे इसलिए मैं तुम से कहता हूँ अपने पराण के लिए यहां चिंता ना करना हम क्या खाएंगे और क्या पीएंगे और ना अपने शरीर के लिए भी क्या पहनेंगे या पहनेंगे सो परभु के लोगों कैश से छुटकारा हूगा कैसे हमारा बिजनस चलेगा कैसे बच्चों की शादी होगी कैसे बच्चे स्कूल में अच्छी तरिके से पढ़ाई करेंगे कैसे जो घर में नशा चार रहा है ड्रग्स चार रहा है कैसे उसे शुटकारा मिलेगा आलेलिया प्रभु के लोगों अपना बोज प्रभी इश्यमसी पर डाल दो आलेलिया अपना बोज प्रभी इश्यमसी पर डाल दो जब आप प्रभी शमसी पर अपना बोज डालेंगे परमेशर आपको अजाद कर देंगे अजाद का मतलब जो भी जैसे मैंने आपको एक तस्वीर दिखाई थी कैसे इतना बड़ा बोज घर का उसके घर का परवार का वच्चों का उसके उपर आये हुआ था उस आदमे को कैसे दबा रखा था बोज ले तो प्रभी शमसी क्या करेंगे वो पूरी की पूरी गठली क्या करेंगे अपने उपर ले लेंगे और आपको अजाद कर देंगे जब प्रभी शमसी के पास आप आएंगे तो प्रभी शमसी आपके हर परकार के बोज को खत्म कर देंगे आपको अजाद कर देंगे अपना बोज मेरे पे डाल दो आज बहुत से लोग शांती की तलाश में है प्रभी शमसी कहते हैं मैं तुम्हें अपनी शांती दिये जा रहा हूँ हलेलिया जब प्रभू की शांती प्रभी शमसी की शांती आपको मिलेगी तो आप एक दम से रिलेक्स महसूस करेंगे जब प्रभी शमसी की शांती आपको मिलेगी तो आप अज़ादी मैसमस करेंगे जब प्रभीश्यम से की चांती आपको मिलेगी तो आप अज़ाद हो जाएंगे, रिलेक्स हो जाएंगे हलेलिया सप्रभू को लगो, आपको एक काम करना है विश्वाश के साथ एक कदम बढ़ाना है जब आप विश्वाश के साथ कदम बढ़ाएंगे तो प्रमेश्यम आपकी तरफ दो कदम बढ़ाएगा हलेलिया देखो, हम जो हैं विश्वाश के साथ आगे नहीं बढ़ते हम जो हैं, जो अपना भोज़ आप प्रमेश्यम पर नहीं डालते अपने उपर ही लही रखते हैं अपने प्रमेश्र के उपर डाल देना भी हाँ हमने प्रात्ना की यह काम हो गया हमने प्रात्ना की यह काम हो गया हमने प्रात्ना करवाई यह काम हो गया तो विश्रवाश कर रखिए वो काम आपके लिए हो गया वो बोज अपने उपर मत रहो, वो बोज पर मेश्री के उपर डाल दो, जैसे कि, जैसे मैंने आपको बताया, घर की समस्या है, घर का बोज है, प्रभु के डालो, प्रभी एश्यम्जी, मारे घर का बोज है, मारे घर का बोज है, मारे घर की समस्या है, आपके उपर डालते है बस relax हो जो प्रातन को रहो भी प्रभ क्रम्ष्ण कर दिया अपने उपर लेकर मट से घुमते हो COM होगा नहीं होगा कैसे होगा कैसे नहीं होगा अरे जब आपने प्रभु पर ही डाल दिया बोज आपने जब प्रभी इश्रम से पर बोज डाल दिया तो आप क्यों टैंशन में हो क्यों चिंता में हो क्यों प्रशान्य में हो अलेलिया तो क्या करना है अपना बोज प्रभी इश्रम से पर डालना है तो प्रभु के लोगों जब आप अपना बोज प्रभी इश्रम से पर डालेंगे प्रभी इश्रम से आपका बोज उठाने के लिए प्रमेशर हर दम त्यार है लेकिन क्या करना है आपको अपना बुछ परमेश् Delta डालना है और विश्वाश के साथ परमेश्य के साथ बने रहना है और विश्वाश के साथ कदम उड़ाना है हलेलिया मैं सबनी के लिए प lenses अर्छे लिए हलेलिया मेरे मानसर गिता प्रभी शमसी जी प्रातना करते हैं जो भी इस वीडियो को देखता है प्रभी शमसी सब को ब्लस कीजिए मेरे मानसर गिता जिन्हों ने भी प्रभी शमसी इस बचन को ग्रैन किया है प्रभी शमसी वो ब्लस हो जे तांकि प्रिविश्यमसी वो आप में बढ़े रहे आपके साथ चलते रहे मेरे मान से रहे ता प्रिविश्यमसी इनकी प्रिविश्यमसी हर परका की समस्या परशानी बीमारी बोच प्रिविश्यमसी आपके नाम से खत्म हो जाए इनके साथ रहे इनकी मदद कीजिने की साहता के जिए आमेन